Hello my dear students, a very good morning. Hope you are fit and fine. In today's class we will study about sentence. Grammar topic sentence. Sentence means वाक्य. तो First we learn what is sentence. कि sentence क्या होता है? A sentence is a group of words that makes complete sense. Sentence एक शब्दों का ऐसा समूह होता है जिसका कोई कंप्लीट सेंस निकलता हो मीन्स कोई पूर्ण अर्थ निकलता है, उसको हम sentence वाक्य कहते हैं। और subject के लिए जो फॉर्मूला होता है subject plus verb plus object subject means कर्ता वर्ब मीन्स क्रिया और ऑब्जेक्ट मीन्स कर्म। ये मैंने पहले आपको दूसरे वीडियो में बता दिए हैं बट लेट्स रिवाइज फिर से हम आज रिवाइज करते हैं इसको और ध्यान से समझिएगा। Okay look at this group of words अब इस शब्दों के समूह को देखिए। Barked the dog me at बताइए इसका कोई अर्थ निकला? बार्क्ड मीन्स भौंका द डॉग कुत्ता, मेरे एट मीन्स पर। तो इसका कोई अर्थ नहीं हुआ। अभी हमने क्या पढ़ा था कि जब शब्दों के समूह होता है, शब्दों का समूह होता है, उसका कोई अर्थ निकलता है, पूर्ण अर्थ निकलता है, उसे हम sentence कहते हैं। लेकिन यहाँ पर ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो है, लेकिन उसका कोई भी सेंस नहीं निकल रहा, इसलिए ये रोंग है, ये sentence नहीं है। ओके लेट्स सी अब हम इसको अरेंज करते हैं, हम इसको sentence बनाते हैं। The dog barked at me ये हमने इसको अरेंज कर लिया है शब्दों के समूह को। अब देखिए इसका मीन्स द डॉग ये subject है हमारा। डॉग क्या है? Subject बार्क्ड वर्ब मीन्स भौंका, एट मीन्स मेरे ऊपर, ये ऑब्जेक्ट है। ओके तो इसका अर्थ निकल रहा है कि जो डॉग है वो मेरे ऊपर भौंका, तो इसका अर्थ निकल रहा है, इसलिए ये sentence है। This is a sentence. Okay, you have to do this definition of sentence in your notebook. आपको नोटबुक में राइट करनी है डेफिनेशन विद एग्जाम्पल। ये एग्जाम्पल लिखना है कि ये हमारा sentence नहीं था और ये sentence हमारा बना क्योंकि इसका कोई अर्थ निकल रहा है। ओके, लेटर बड़े अक्षर से और and full stop. The words in a sentence should be in the correct order. और जो शब्द है sentence में वो सही होने चाहिए, सही क्रम में होने चाहिए। हम इसके एंड में फुल स्टॉप और क्वेश्चन मार्क भी हो सकता है, ये आप आगे पढ़ोगे नेक्स्ट क्लास में, और एक्सक्लेमेशन मार्क भी हो सकता है। Okay, this is full stop, question mark, exclamation mark. Understand?
Now let's do exercise. Put the words in the correct order to make sentences. Find each sentence with a full stop. हमें इसमें जो शब्द हैं उन्हें सही क्रम में रखना है sentence बनाने के लिए और एंड में फुल स्टॉप लगाना है। ओके, इसके बिना हमारा जो sentence है वो इनकम्प्लीट रहेगा अगर हम फुल स्टॉप नहीं लगाते। फुल स्टॉप आपको बताया था, ये फुल स्टॉप होता है। First, two has dolls the child. Now tell me, is this a sentence? क्या ये sentence है? No, it is not sentence. ये sentence नहीं है क्योंकि इसमें जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स है लेकिन उसका कोई अर्थ नहीं निकला। टू मीन्स दो, हैज डोल्स मीन्स गुड़िया, द चाइल्ड बच्चा, नहीं निकला। तो हम इस सबसे पहले इसमें subject क्या होता है वो रखेंगे। तो द चाइल्ड इज subject. तो द चाइल्ड सबसे पहले क्या लिखेंगे? द चाइल्ड. उसके बाद हम इसमें आपको बताया था वर्ब, हेल्पिंग वर्ब भी हो सकती है, मेन वर्ब भी हो सकती है और दोनों भी हो सकती है। तो has is verb, has two dolls, T W O two dolls and full stop. Understand? तो ऐसे हम sentence बनाते हैं। ये आपके एग्जाम में भी आते हैं इस टाइप से क्वेश्चन, और आपको ये करना होगा, तो इसे ध्यान से आपको समझना है और करना है। इसमें subject, verb, object. Next, second, making mother a cake. This is not sentence, ये भी sentence नहीं है। मेकिंग मीन्स बना रही है, मदर मीन्स माँ, आ केक मीन्स एक केक, इज मीन्स है। अब हम इसे क्रम में रखना है, ऑर्डर में रखना है, कैसे रखेंगे? सबसे पहले subject की कौन बना रही है, आपको भी subject और प्रेडिकेट भी पढ़ाए जाएंगे आगे। तो इसके बाद कौन बना रही है, जब हमारा क्वेश्चन होता है हु या व्हाट में, कि जो कार्य करता है वो किसके द्वारा हुआ है, वो होता है हमारा subject. तो mother is subject, we make capital letter mother, verb, helping verb, main verb, is making a cake, object. Okay, mother is making a cake. This is a mother, ये आप पिक्चर में देख रहे हैं ना। ओके बेटा, दिस इज मदर और मेकिंग, ये केक बना रही है और इस पिक्चर में ये गर्ल है, लड़की है जो कुड़ियों से खेल रही है। ओके, इसके पास दो डोल हैं। Next, third, climbing the hill are up. अब क्लाइंबिंग मीन्स चढ़ रही है, दे मीन्स वे, द हिल मीन्स पहाड़ी, आर अप. इसका कोई भी सेंस नहीं हुआ। अब हम इसका सेंस में बनाएंगे।
Climbing they the hill are up. अब देखिए ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है लेकिन इनका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है, ये ऑर्डर में नहीं है। सब first subject they are climbing, helping verb, main verb, up the hill object, they are climbing up the hill. Next fourth, six chairs are the room in there. कुछ sentence ऐसे होते हैं कि उसमें जो है हमारा subject नहीं दिया वो होता, देयर से जो sentence होते हैं उसमें हम सबसे पहले देयर को रखते हैं। ओके, तो there, there are six chairs in the room. तो ये जो देयर वाले sentence होते हैं हम इन्हें देयर और उसके साथ हम हेल्पिंग वर्ब को रखते हैं, is R M जो भी है आपकी, और उसके बाद हम इसमें subject आता है इसमें अदर फॉर्मूला। ओके, ये देयर वाले अलग sentence होते हैं, ये आप पढ़ोगे। Next fifth, this is a picture, इसमें एक थीफ है चोर और एक पुलिसमैन है। तो देखिए the thief chasing the policeman is, तो दिस इज नॉट sentence, हम इसे क्रम में रखें, ऑर्डर में रखेंगे। The policeman is chasing the thief, in the end full stop. Okay, बिना फुल स्टॉप के sentence इनकम्प्लीट होता है, अधूरा होता है। तो ये आपको याद रखना है कि फुल स्टॉप लगाना है। Six, jumped over the cat the wall, तो इसका sentence हम बनाएंगे the cat jumped over the wall. Understand? The east in rises the sun, this is not sentence. The sun rises in the east. अब इसका अर्थ हुआ कि जो सूर्य है वो ईस्ट में निकलता है। ये दिखाई दे रहा है आपको इसमें कि जो सूरज है वो कहाँ निकलता है, ईस्ट में, पूरब में निकलता है। तो subject फिर verb then object. Eight, film are good on video saw we. अब ये फिल्म देख रहे हैं तो ये इसमें सबसे पहले we saw a good film on video, this is a sentence. Eight, film are good on video saw we. तो देखिए ये sentence नहीं है, sentence we saw a good film on video, कि हमने एक फिल्म देखी वीडियो पर। ओके, ये देखिए पिक्चर में दिखाया जा रहा है। Nine, sitting are the sofa on women two. अब टू वीमेन जो है वो बैठी हुई है सोफे पर, तो two women are sitting on the sofa. ये देखिए इस पिक्चर में क्या कर रहा है ये व्यक्ति, टायर्ड मीन्स थका हुआ था, वाज थका हुआ था, आई मैं, and the chair in slept, और चेयर इन स्लेप्ट, तो चेयर क्या चेयर में सोया, तो ये सेंस नहीं निकल रहा इसका कोई भी। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि I was tired, मैं थका हुआ था, and slept in the chair, और चेयर में सो गया। तो this is a sentence. I hope you understood very well how to make sentence, कि कैसे हम सही ऑर्डर में रखते हैं, सही क्रम में रखते हैं sentence को। ओके, Now let's do parts of a sentence. एक sentence के कितने पार्ट्स होते हैं? A sentence has two parts, subject and predicate. Okay, subject जो कार्य को करने वाला होता है और प्रेडिकेट जो उसके बारे में होता है, जो पूरा sentence जिसके बारे में होता है। आगे देखिए next, sentence consist means has two parts. इसके टू पार्ट्स होते हैं। How many? Two parts you have to learn, subject and predicate. Subject is the part of a sentence which tell us who और व्हाट. तो subject जो है वो sentence का वह पार्ट होता है जो हमें बताता है who means कौन या किसने और व्हाट क्या, कि sentence में जो है कोई कौन है अगर हम आंसर करते हैं, और व्हाट की क्या है, क्या कर रहा है या कौन है जिसके ऊपर sentence होता है। Predicate, predicate is that part of a sentence which says something about the subject. और प्रेडिकेट sentence का वह पार्ट होता है जो subject के बारे में होता है, कि subject के बारे में क्या कहा जा रहा है। जैसे Ravi plays the football, Ravi football खेलता है। अब who plays the football, कौन खेलता है, तो ये होगा आपका subject की रवि। आंसर क्या है हमारा? Ravi. Okay, let's see example. The choir performed well. अब देखिए the choir, ये जो क्वायर होता है सॉन्ग होता है, गीत, तो ये subject है और परफॉर्med वेल प्रेडिकेट। ये क्या है? प्रेडिकेट, क्योंकि क्वायर के बारे में बताया जा रहा है कि वो बहुत ही अच्छे तरह से पूरा हुआ, गाया गया, तो ये प्रेडिकेट। और एक बात आपको और इंपॉर्टेंट है कि प्रेडिकेट जो होता है वो हमेशा वर्ब से स्टार्टिंग होता है। कहाँ से स्टार्ट होता है? वर्ब से होता है। Subject के बाद जो हेल्पिंग वर्ब भी हो सकती है यहाँ पर और मेन वर्ब भी हो सकती है। Okay, the choir is the subject, tells what the sentence is about. Let's see more examples. Jenny went to the market to buy vegetables. अब देखिए जेनी, इसमें what is subject? Jenny noun. ये आपको याद रखना है कि subject जो है हमारा नाउन भी हो सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है, और ये सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी। ये सिंगुलर है जेनी, तो जेनी इज subject और ये हमारी वर्ब है यहाँ से, तो ये क्या हुआ यहाँ से हमारा प्रेडिकेट। अंडरस्टैंड? तो जेनी इज द subject, क्योंकि उसी के बारे में आ रहा है कि मार्केट कौन गया, who went to the market, Jenny. B, Rohit and Varun are watering the plants. अब Rohit and Varun are, what is verb in this sentence? आपको मैंने वर्ब के बारे में पढ़ा दिया है पहले कि हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब, तो ये आर देखिए हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब, तो यहाँ से आर से हमें पता चल गया प्रेडिकेट है। और रोहित एंड वरुण, देखिए यहाँ पर टू पर्सन है, टू बॉय हैं रोहित और वरुण, तो एक से ज्यादा प्लूरल भी हो सकता है आपका subject. अंडरस्टैंड? तो Rohit and Varun are subject.
Next, let's see exercise. Circle the subject and underline the predicate in each sentence. इसमें हमें क्या करना है? Subject को सर्कल करना है और प्रेडिकेट को अंडरलाइन करना है। First, John is feeding the pigeons. अब देखिए what is subject in this sentence? John, क्योंकि फीडिंग, पिजन्स को फीडिंग कौन करा रहा है? Who? John. तो ये सब्जेक्ट है और रेस्ट पार्ट जितना भी आपका होता है वो सारा प्रेडिकेट होता है, नो प्रॉब्लम। ओके, जब हमारा सब्जेक्ट हमें फाइंड करना है और उसके बाद हमारा जो वर्ब से है वो प्रेडिकेट रह जाता है। Okay, second, Kirti knows how to play piano. अब who knows, कौन जानता है कि पियानो कैसे बजाते हैं? कीर्ति। तो कीर्ति is subject, तो सर्कल और नोज से predicate. Third, Eddie and Arun are planning to go on a picnic. Picnic, picnic पर कौन जाने की प्लानिंग कर रहे हैं, योजना बना रहे हैं? एडी एंड अरुण। अब इसमें देखिए टू हैं, दोनों हैं, तो ये हमारा सब्जेक्ट और रेस्ट पार्ट जितना भी होता है वो predicate. Understand? Very easy. Fourth, Shruti likes to visit ancient monuments. Who likes to, कौन पसंद करता है विजिट करना एंशिएंट पुरानी मॉन्यूमेंट्स इमारतों को? श्रुति। तो Shruti is subject and likes verb है predicate. Fifth, Parthiv always scores good marks in the exam. Exam में कौन अच्छे मार्क्स प्राप्त करता है? आंसर हमारा क्या आया? पार्थिव। तो जो हमारा आंसर आता है वो क्या होता है? हमारा subject. Understand? Six, Riya will sing a song in the school annual function. कौन गाना गाती है एनुअल फंक्शन में? रिया। तो जो आप देख रहे होंगे, मैंने काफी डिटेल में समझा दिया है कि जब हमारा आंसर आता है कौन कार्य को कर रहा है या किसके द्वारा किया जा रहा है, वो हमारा होता है subject. Okay, seventh, Ayush has bought a new car. New car खरीदी। Who bought a new car? किसने खरीदी? Ayush is subject. Eight, the tiger chase the deer. तो the tiger is subject and then rest part जितना भी हमारा जो बचता है वो प्रेडिकेट। माई ये सब्जेक्ट और then planted predicate. Manik and Vipul, यहाँ पर टू है। देखिए जब एंड से जुड़ा हुआ होता है तो ये हमारा सब्जेक्ट ही होता है क्योंकि वो प्लूरल में आ गया, दो हैं। Okay, like to play cricket, ये predicate, subject and predicate. I hope you understood very well. मैंने आपको काफी एग्जाम्पल दे दिए हैं और आप ये अच्छे से समझोगे क्योंकि ये सभी में आपको जो टेंस किए हैं उसमें भी बताया जाता है कि सब्जेक्ट क्या होता है, सब्जेक्ट के बारे में आपको समझना जरूरी होता है। Okay, I will be explain in detail in another video for upper classes. Have a nice day. Bye bye.